साथियों, बहुत से लोग कहते हैं कि प्रधान मंत्री के तौर पर मैंने ये अच्छा काम किया, वो बड़ा काम किया, मन की बात के कितने ही स्रोता, अपनी चिठियों में बहुत सारी प्रसोंसा करते हैं, कोई कहता है ये किया, कोई कहता है वो किया, ये अच्छा किया, ये ज सामान्य मानवी के प्रयास, उनकी मेहनत, उनकी इच्छा सक्ति को देखता हूँ, तो खूद अपने आप अभिभूत हो जाता हूँ, बड़े से बड़ा लक्ष हो, कठिन से कठिन चुनोती हो, भारत के लोगों का सामुहिक बल, सामुहिक शक्ति, हर चुनोती का हल निकाल दे अभी हमने दो-तीन दिन पहले देखा कि देश के पस्चिमी छोर पर कितना बड़ा साइक्लोन आया, तेज चलने वाली हवाएं, तेज बारिश, साइक्लोन विपर जोई ने कठ्छ में कितना कुछ तहस नहस कर दिया, लेकिन कठ्छ के लोगों ने जिस हिम्मत और तैयारी क साथ इतने खतरनाक साइक्लोन का मुकाबला किया, वो भी उतना ही अभूत पूर्व है, दो दिन बाद ही कठ्छ के लोग अपना नया वर्ष यानि असाड़ी बीच भी मनाने जा रहे हैं, ये भी संयोग है कि असाड़ी बीच कठ्छ में वर्षा की सरुवात का प्रतीक मना जाता है, मैं इतने साल कठ्छ आता जाता रहा हूँ, वहाँ के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है, और इसके लिए कठ्छ के लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूँ, दो दसक पहले के विनासकारी भूकम के बात जिस कच्च के बारे में कहा जाता था वो कभी उठ नहीं पाएगा अज वही जिला देश के तेजी से विक्सित होते जिलों में से एक है मुझे विश्वास है साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है उससे भी कच्च के लोग बहुत तेजी से उभर जाएंगे